Hello everyone, welcome to our channel पढ़ाकू लोग, जब हर बच्चा पढ़ेगा तभी तो देश आगे बढ़ेगा इसी थौट के साथ आज हम बात करने जा रहे हैं दो ऐसी कॉंसेप्स के बारे में जो पच्चे यूजली इंटर्चेंजबली इस्तिमाल करते हैं फिर उन्हें बताया जाएं कि आपने गलत किया है तो उनका question होता है, ma'am दोनों सेम ही तो होते हैं, क्या difference है इसमें? तो वही difference के बारे में हम बात करने जा रहे हैं इस वीडियो में इस वीडियो को अगर आप इन तक देखेंगे तो आपको insolvency and bankruptcy में क्या difference होता है उसके बारे में पता चल जाएगा येस आज हम जो difference between में deal करने जा रहे हैं वो है insolvency and bankruptcy सुना आपने दोनों साथ में होगा पढ़ते आप दोनों साथ में होंगे लेकिन हैं ये अलग-अलग concepts ज्यादा difference नहीं है लेकिन difference जरूर है तभी तो difference between वाला वीडियो बन रहा है आभी तक आपको पता चल ही चुका होगा कि हम अलग से एक playlist बना रहे हैं जिसमें हम सिर्फ और सिर्फ difference between की ही वीडियो इंसर्ट कर रहे हैं तो अगर आपके पास कोई suggestion है या आपकी कोई request है difference between वाली वीडियो की तो आप हमें comment box में लिखके बता सकते हैं उस पर भी वीडियो जल्व ही बना देंगे सो आईए जानते हैं अभी हम insolvency and bankruptcy के बारे में see insolvency में यह बोलते हैं insolvency is a state of economic distress एक ऐसी situation when you are not able to pay off your liabilities मालीचे मैंने किसी इंसान से उधारी ली अब मेरे पास पैसे नहीं है मैंने दूसरे इंसान से उधारी ले ली फिर मैंने तीसरे इंसान से उधारी ले ली अब मैं वो सारी उधारी लेके बैड गई हूँ वो सारी liabilities अपने सर पे रखके बैड गई हूँ लेकिन मेरे पास assets नहीं है उनको pay off करने के लिए, मेरे पास पैसे नहीं है उनका जो भी burden है वो उतारने के लिए, जो भी liability है वो उतारने के लिए तो ऐसे scenario को हम बोलते हैं, insolvency, मतलब एक ऐसा scenario when you are in an economic distress, मतलब आपके पास पैसे नहीं है to pay off your liabilities. On the other side, अगर हम bankruptcy की बात करें, तो ये बोलते हैं, bankruptcy is a court order that decides how an insolven debtor will deal with unpaid obligations. जब तक बात आपके और आपके creditors के बीच में है, वो insolvency है, लेकिन जब ये बात बहुत जाए court के पास, तो वो क्या बन जाती है? bankruptcy बन जाती है, मतलब कहने का सिर्फ इतना सा है, अगर मैं अपने creditors को pay off नहीं कर पा रही हूँ, तो मैं insolven कहलाऊंगी, लेकिन यहाँ पर बात चली गई है court के पास, और court के पास साबित हो गया है कि मेरे पास पैसे नहीं है इनको देने के लिए, तो ऐसे सिनारियो में court एक order पेश करता है, एक order देता है कि भाया अभी actually इस इनसान के पास पैसे नहीं है, यह साबित हो चुका है क्योंकि उसने मेरे assets analyze कर लिए, मेरी liabilities कर लिए and I got to know, मतलब court got to know, got to know कि भाया नहीं है इनसान के पास पैसे तो कहां से देगा, तो एक court order जो proof करता है कि भाया इनसान insolvent बन चुका है, अब इसे परिशान करना बन करो, किस तरह से आपको payment लाके देगा, वो हम बताते हैं, वो हम decide करते हैं, तो यह हो जाता है bankruptcy, तो बाते जब आप तक हैं, तो वो insolvency हैं, बाते पहुच गई court में, तो वो क्या बन जाती हैं, वो बन जाती है, bankruptcy, फिर यह बोलते हैं, insolvency can lead to bankruptcy, if the insolvent person is unable to successfully address its financial condition, इनका कहना है कि insolvency, bankruptcy बन सकता है, मतलब एक ऐसी situation when you are not able to pay off your liabilities, अगर आपने ध्यान नहीं दिया, और उसे बढ़ते रहने दिया, तो वो कब insolvency से bankruptcy पर आजाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा, kind of कह सकते हैं, कि bankruptcy अगर 12th class है, तो insolvency हमारा KG1, KG2 है, KG1, KG2 करेंगे तो करते जाएंगे, तो end में क्या आएगा, 12th ही आएगी न, तो bankruptcy एक last step है, whereas insolvency उसका initial step है, bankruptcy में बोलते हैं, bankruptcy is followed by insolvency, सहिर से बात है, 12th class कोई भी इंसान 1st class से पहले नहीं करता है, तो यह बोलते हैं, insolvency पहले होगी, आप pay off नहीं कर पाएंगे पहले, और उसके बाद, lastly, it will end in what? bankruptcy. Then it says, insolvency एक ऐसी चीज नहीं है, जिसको ठीक नहीं किया जा सकता, इंसolvency को अगर धंग से efforts डाले जाएं, धंग से देखा जाए, manage किया जाए, handle किया जाए, तो वो कही न कहीं rectify हो सकता है, कहीं न कहीं reverse में आ सकता है, first day, God forbid, मैं कभी insolven हो गई, तो ऐसे सिनारियो में, मैं अपने expenditures को कम कर दूँ, मैं जिनको loan वापिस करना है, उनके साथ re-negotiation कर लूँ, कि इतना नहीं तो इतना ले लीजिए, interest इतना नहीं तो इतना charge कर लीजिए, तो ऐसे सिनारियो में हो सकता है, मैं insolven से normal person बन जाओं फिर से, लेकिन bankruptcy एक बार आ गई, तो फिर कोई भी step आपको reverse में नहीं ले जा सकता, यह ऐसा गाड़ी का वो है, जो एक बार reverse गिर मारा, तो उसके बाद आप पीछे ही जाएंगे, उसके बाद front बे आने की आपके कोई भी situation नहीं बचती है, तो insolvency हमारा first step है, जब हम pay off नहीं कर पारें अपनी liabilities को, और bankruptcy हमारा last step है, जिसमें court नहीं order दे दिया कि भाई विचारे के पास पैसे नहीं है, परिशान मत करो, जब आएंगे दे देगा, तो insolvency अलग चीज है, bankruptcy अलग चीज है, situation दोनों में भी यही है कि आप अपनी liabilities pay off नहीं कर पारें, लेकिन एक बहुत छोटा step है, तो एक बहुत major step है, मतलब end है उस particular process का, insolvency को correct किया जा सकता है, bankruptcy को correct नहीं किया जा सकता है, तो जिन भच्चों को आज तक लगता था, insolvency अन bankruptcy को interchangeably इस्तिमाल किया जा सकता है, I hope आपको समझ में आ गया होगा, नहीं कर सकते हैं हम ऐसा, चाहे situation दोनों में उस इंसान की same हो, लेकिन एक में ऐसा है कि उसको थोड़ा सा गम है, और एक में उसको बहुत ज़ादा गम हो गया है, तो दोनों interchangeably इस्तिमाल नहीं हो सकती है, I hope आपको ये difference between समझ में आया होगा, और आप बेट कर रहे हैं, कब हमारा next difference between आया, और उसके लिए आप हमें suggestion भी देने वाले हैं comment section में, so stay tuned with this channel, and अगर मान लीचे आपको ये video में कोई भी doubt गया है, तो वो भी आप comment section में पूछके हमें, मतलब हमसे पूछ सकते हैं, इसके अलावा अगर आपको ये slide चाहिए, notes चाहिए, तो आप हमें social media accounts पे follow कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सारे notes free of course available मिलेंगे, I hope आपको ये video पसंद आया होगा, आया है तो like का button दबा दीजे,